नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की गई सीटेट दिसंबर 2021 के दिनांक 1 जनवरी 2022 शिफ्ट के पेपर के इन्वायरमेंटल स्टडीज यानी कि ईवीएस पार्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। सीबीएसई बोर्ड ने सीटेट दिसंबर 2021 में ऑनलाइन मोड में कुल 23 शिफ्टों में पेपर का आयोजन किया था, जिसमें से ये बारहवें शिफ्ट का पेपर है। अगर आप सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको छह डेडिकेटेड प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, जिसमें प्रत्येक सब्जेक्ट का तेईसों शिफ्टों के अलग अलग डेट वाइज पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दिया गया है। तो आप इस वीडियो के बाद से डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा अगर सीटेट में बेहतरीन अंक पाना चाहते हैं। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, त्रिवेंद्रम और गांधी धाम के बीच की दूरी बाईस सौ अड़सठ किलोमीटर दी गई है। यदि कोई रेलगाड़ी इस दूरी को बयालीस घंटे में तय कर लेती है तो इन दोनों शहरों के रेलवे स्टेशन के बीच रेलगाड़ी की औसत चाल मीटर पर सेकंड में आपको बताना है। ठीक है, तो यहाँ पर औसत चाल क्या होता है, कुल चली गई दूरी, कुल चली गई दूरी कितना है बाईस सौ अड़सठ डिवाइडेड बाई कुल लगा समय, कुल कितना समय लगा बयालीस घंटे। तो यहाँ पर देखिए ये किलोमीटर में दिया गया है, तो उत्तर आपसे मीटर पर सेकंड में पूछा जा रहा है, तो किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए मैं एक हज़ार से गुणा कर दे रहा हूँ। ठीक है, और उसके बाद से आ, समय जो दिया गया है वो घंटे में दिया गया और आपसे उत्तर सेकंड में पूछा जा रहा है, तो इसको घंटे को सेकंड में बदलने के लिए पहले अगर मैं साठ से गुणा कर दूं तो मिनट में कन्वर्ट हो गया, फिर साठ से गुणा कर दूं तो ये सेकंड में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, अब देखिए इसको मैं सॉल्व कर रहा हूं तो दो जीरो से दो जीरो कट गया। उसके बाद से देखिए इसको छः से काटते हैं तो छः त्रिक अट्ठारह, फिर चार हाथ में बचा छियालीस हो गया, छः सत्ते बयालीस, फिर चार बचा छः अट्ठे अड़तालीस। ठीक है, फिर देखिए फिर छः से मैं काटता हूँ तो छः छः छत्तीस हाथ में एक और छः त्रिक अट्ठारह। ठीक है, उसके बाद से देखिए सात से मैं काटता हूँ तो सात छः बयालीस, सात नवा तिरसठ, यानी कि ऊपर आपका बचा नब्बे और नीचे बचा छः, यानी कि क्या आ जाएगा पंद्रह मीटर पर सेकंड आपका उत्तर होगा। अब दिए गए चारों विकल्पों में देखिए कहीं भी पंद्रह मीटर पर सेकंड नहीं दिया गया है। सीबीएसई बोर्ड ने इस प्रश्न के सापेक्ष नौ अंक लिखा था रिवाइज्ड आंसर की में, यानी कि इस प्रश्न के सभी विकल्प गलत हैं, इसी वजह से सभी अभ्यर्थियों को कॉमन अंक दिया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया था, कोई छात्र ए पर है और बी पर पहुंचना चाहता है, इसके लिए पहले वह ओ पर जाता है जो ए के ठीक उत्तर में 120 मीटर की दूरी पर है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको डायरेक्शन बताना चाहूँगा। देखिए ऊपर की तरफ उत्तर होता है यानी कि नॉर्थ हो गया, नीचे की तरफ दक्षिण होता है यानी कि साउथ हो गया, इधर ईस्ट होता है और इस साइड में वेस्ट होता है। अब इसी डायरेक्शन को फॉलो करते हुए जैसा प्रश्न में बोला गया हम लोग वैसा करेंगे। सबसे पहले जो छात्र है वो ए पर है, मान लीजिए यहाँ पर कोई एक पॉइंट है जो कि ए है। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले वो ए से ओ पर जाता है और ओ कहाँ है? ए के ठीक उत्तर में 120 मीटर की दूरी पर है। तो मान लीजिए यहाँ पर उत्तर मतलब ओ ऊपर हो जाएगा, तो ये ए ओ पॉइंट पर हम लोग पहुंच गए। कितना मीटर था? ये 120 मीटर था। उसके बाद से कहा जा रहा है फिर वह ओ बिंदु से ठीक पश्चिम की ओर 50 मीटर की दूरी तय करता है। देखिए पश्चिम किधर है? इधर है, यानी कि ओ से ये किधर जाएगा? इधर जाएगा। और ये दूरी कितनी है? ये दूरी पचास मीटर है और ये वाला पॉइंट कितना है? देखिए पचास मीटर की दूरी कर तय करके पहुंचता है, तो ये वाला पॉइंट बी हो गया। अब आपसे पूछा जा रहा है कि ए की बी से दूरी और बी के सापेक्ष ए की दिशा, बी के सापेक्ष ए की दिशा, हमें किसकी दिशा बतानी है? ए की दिशा बतानी है, किसके सापेक्ष? बी, बी के सापेक्ष। तो यानी ये वाली तो पहले आपको डिस्टेंस निकालनी है और उसके बाद से बी के सापेक्ष ए की दिशा निकालनी है। देखिए आपने ट्रिपलेट पढ़ा होगा पाँच, बारह और तेरह का, तो यहाँ पर देखिए सब में एक जीरो लगाया गया है। तो ट्रिपलेट का नियम ये कहता है कि मान लीजिए पाँच, बारह और पाँच का अगर कर्ण तेरह था तो चूंकि एक एक जीरो लगाया तो ये भी एक जीरो लग जाएगा, यानी कि 130 मीटर तो आपका सीधे तौर पर यहाँ पर दूरी हो जाएगा। तो जो जो 130 है वो तो आपका हो सकता है, बाकी जो 170 दिया गया है वो पहले ही आपके ऑप्शन गलत हो गया। अब देखिए दो ही विकल्प आपके पास बचा। अब देखिए बी के सापेक्ष ए का पोजीशन पूछा गया था, यानी दिशा पूछा गया था। तो देखिए इधर जाने के लिए, इधर जाने के लिए आप क्या करेंगे, पहले इधर जा रहे हैं, इधर क्या है, इधर पूरब है। देखिए इधर जाने के लिए पूरब में गए और उसके बाद से नीचे आएंगे, नीचे क्या है, दक्षिण है, यानी कि पूरब दक्षिण आपका उत्तर हो जाएगा या फिर दक्षिण पूर्व। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू 130 मीटर भी है और दक्षिण पूर्व भी है, तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, विकल्प दो सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था स्लॉथ के विषय में निम्नलिखित में से सही कथन को चुनिए। आइए स्लॉथ भाई साहब से आपको मिलवाता हूं। स्क्रीन पर आप स्लॉथ भाई साहब का इमेज देख पा रहे होंगे। ये दिखने में भालू जैसा होता है, लेकिन एक्चुअली ये भालू नहीं है। ये चौबीस घंटे में से, दिन के चौबीस घंटे में से सत्रह घंटे ऐसे ही उल्टा पेड़ पर लटक करके सोता है। ये इतना आलसी जानवर है कि केवल शौच करने के लिए ही ये पौधे से उतरता है और जिस पौधे पर ये रहता है, जिस पेड़ पर रहता है, उसके ही पत्तियों को ये खा जाता है। खाने के लिए भी ये उतरना नहीं चाहता, जिस पेड़ पर रहता है उसी के पत्तियों को खा करके अपना जीवन व्यतीत करता है। इसकी आयु लगभग 40 वर्ष होती है, जिसमें से ये सिर्फ आठ बार ही पेड़ को बदलता है, यानी कि 40 वर्ष में सिर्फ 8 बार, यानी एक पेड़ पर औसतन ये 5 वर्ष समय व्यतीत कर देता है। तो एक बार फिर से इसके महत्वपूर्ण डाटा के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी आयु लगभग 40 वर्ष होती है। ये दिन भर में 24 घंटे में 17 घंटे सोता है, उल्टा लटक करके इसी प्रकार से पेड़ पर सोता है, ठीक है। और लगभग 40 वर्षों में ये सिर्फ 8 बार पेड़ को बदलता है और केवल शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरता है। चलिए अब दिए गए विकल्पों पर विचार करते हैं। पहला विकल्प दिया गया है स्लॉथ भालू जैसे दिखते हैं और दिन के 22 घंटे वृक्ष की शाखा पर उल्टे सिर लटकाकर सोते हैं। 22 घंटे नहीं बल्कि 17 घंटे सोता है, इस वजह से यह विकल्प गलत हो गया। दूसरा देखिए स्लॉथ चिंपैंजी जैसे दिखते हैं और दिन के लगभग 17 घंटे वृक्ष की शाखा पर उल्टे लटक करके सोते हैं। जो स्लॉथ होता है वो चिंपैंजी नहीं बल्कि भालू जैसे दिखते हैं, तो इस वजह से आपका उत्तर ये गलत हो गया। तीसरा देखिए, स्लॉथ चिंपैंजी जैसे दिखते हैं और दिन के 22 घंटे वृक्ष पर उल्टे लटक करके सोते हैं, तो यहाँ पर फिर चिंपैंजी की बात की गई है, ये चिंपैंजी नहीं बल्कि भालू जैसा दिखता है, तो इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर चार। देखिए, स्लॉथ भालू जैसे दिखते हैं और दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्ष की शाखा पर उल्टे सिर लटका करके सोते हैं, यही विकल्प आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, जब किसी कपड़े पर दूध को उड़ेलते हैं तो मलाई उस पर ही रह जाती है, पृथक्करण की यह प्रक्रिया क्या कहलाएगी? तो यहाँ पर देखिए फिल्टर किया जा रहा है, छाना जा रहा है, जिसे हिंदी में निस्यंदन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसी को अंग्रेजी में फिल्ट्रेशन कहते हैं, यानी कि कपड़े से आप फिल्टर कर रहे हैं, छान रहे हैं, निस्यंदन हो रहा है, ठीक है। ऑप्शन एक सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कक्षा पांच के पाठ्यपुस्तक में दिए गए गोलकोंडा किले के मानचित्र में एक सेंटीमीटर जमीन पर 110 मीटर की दूरी को दर्शाया गया है। इस मानचित्र में फतेह दरवाजे से जमाली दरवाजे के बीच की दूरी 10.7 सेंटीमीटर दर्शाई गई है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि जमीन पर इन दोनों दरवाजों के बीच की कम से कम दूरी कितनी होगी। तो यहाँ पर देख लीजिए, एक सेंटीमीटर को कितना दर्शाया गया है, 110 मीटर दर्शाया गया है। तो यहाँ पर 10.7 सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, तो सिंपली आपका यूनिटरी मेथड से 110 गुणे 10.7 हो जाएगा। तो इसमें आप गुणा करिए, देखिए ग्यारह सत्ते सतहत्तर का सात हाथ में फिर सात बचा और ग्यारह जीरो हो जाएगा, तो ये सात उतर जाएगा और ग्यारह एकम ग्यारह और यहाँ से देखिए एक जो जीरो है ये दशमलव को खत्म कर देगा, यानी कि ग्यारह सौ सतहत्तर किलोमीटर उनके बीच की दूरी हो जाएगी। दिए गए विकल्प में देखिए यहाँ पर चारों ऑप्शन जो दिए गए वो किलोमीटर में दिए गए, तो किलोमीटर ये हमारा किस में आया, मीटर में आया। किलोमीटर में बदलने के लिए आपको एक हज़ार से भाग देना है, एक हज़ार से भाग देंगे तो तीन अंक के बाद यानी कि यहाँ पर दशमलव लग जाएगा, एक दशमलव एक सात सात आपका उत्तर होगा किलोमीटर में। ऑप्शन नंबर टू देखिए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, तीन राज्यों का वह समूह जिनके किसी किनारे पर बंगाल की खाड़ी है वह कौन सा है। स्क्रीन पर आप भारत का नक्शा देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये बंगाल की खाड़ी है और तीन राज्य जो कि बंगाल की खाड़ी से बाउंड्री टच होती है आपसे पूछा गया था। तो देखिए यहाँ पर कौन कौन से राज्य हो सकते हैं, उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश है और तमिलनाडु है। इसी में से कोई तीन विकल्प आपको उत्तर के तौर पर दिया गया होगा। अब चलिए विकल्प में चलते हैं। दिए गए विकल्प में देखिए पहला यहाँ पर महाराष्ट्र दिया गया है तो आपका उत्तर नहीं होगा। यहाँ पर ओडिशा, केरल और तमिलनाडु दिया गया है तो केरल नहीं होगा, आपका उत्तर गलत हो गया। तीसरा देखिए ओडिशा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, तो ये तीनों जो थे वो हमने देखा था कि इनकी बाउंड्री जो है वो बंगाल की खाड़ी को टच कर रही थी, तो यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। चौथे विकल्प में देखिए केरल आपका नहीं होगा तो ये भी विकल्प आपका गलत हो गया। फिर कर्नाटक भी नहीं होगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, मान लीजिए आप मध्य प्रदेश में हैं, इस राज्य के सापेक्ष किस दिशा में हमारे देश के सर्वाधिक घने जंगल हैं। स्क्रीन पर आप भारत का नक्शा देख सकते हैं। यहाँ पर पूछा गया था मध्य प्रदेश में मान लीजिए यहाँ पर कोई बालक खड़ा है, तो पूछा गया था कि इसके सापेक्ष भारत का जो सबसे घना जंगल है उसकी दिशा क्या होगी। तो भारत का जो सबसे घना जंगल है वो उत्तराखंड में पाया जाता है। उत्तराखंड में जो जिम कार्बेट है, जिम कार्बेट नेशनल पार्क, उसमें सबसे घना जंगल है और जो कि लगभग 520 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। तो यहाँ से देखिए अगर इसके पोजीशन की हम लोग बात करें तो क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ है यानी उत्तर हो गया, और थोड़ा सा आप देखेंगे कि इस साइड में है उत्तराखंड, तो क्या हो जाएगा, उत्तर और पूर्व आपका सही जवाब हो जाएगा। यानी उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर पूर्व दिशा में सबसे घना जंगल होगा मध्य प्रदेश से, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू देखिए उत्तर पूर्व इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था माउंट एवरेस्ट की चोटी की ऊंचाई कितनी है, तो लगभग 8848 मीटर कई जगह पर आपको ऑथेंटिक डेटा मिलता है, तो उसके नज़दीक देखिए ऑप्शन नंबर टू 8850 मीटर इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था टूटता तारा होता है कोई, यानी टूटता तारा क्या होता है आपसे पूछा जा रहा है। तो जैसे कि मान लीजिए ये पृथ्वी है, तो वायुमंडल में, पृथ्वी के वायुमंडल में जब कोई उल्का पिंड इस प्रकार से तेज गति से प्रवेश करने की कोशिश करता है तो बहुत ज़्यादा घर्षण होने की वजह से ये उल्का पिंड जलने लगता है और जलने की वजह से एक तेज प्रकाश निकलती है और इसकी वजह से ये लगता है कि ये टूटा हुआ तारा है, जबकि ये क्या होता है, उल्का पिंड होता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था खेजड़ी वृक्ष के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करिए। खेजड़ी पेड़ के बारे में कुछ तथ्य आप जान लीजिए कि यह रेगिस्तान इलाके में पाए जाने वाला पेड़ होता है, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इस पेड़ की छाल का उपयोग दवा बनाने के काम में आता है। इसकी लकड़ी को कीड़ा भी नहीं लगता है। इस पेड़ की जो फली होती है उसकी सब्जी बनाई जाती है और इसकी जो पत्तियां होती हैं वो जानवर खाते हैं जो कि रेगिस्तान में पाए जाते हैं, ठीक है। तो अब चलिए विकल्पों पर हम लोग ध्यान देते हैं। पहला विकल्प पूछा गया था यह वृक्ष मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है, तो पहला तो बिल्कुल सही होगा क्योंकि ये रेगिस्तान में ही वृक्ष जो है पाए जाते हैं, पहला सही है। दूसरा देखिए इसे उगने के लिए अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती है, ये भी बात बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए यह वृक्ष अपने तने से जल संचित करता है और इसका उपयोग आवश्यकता पड़ने पर किया जाता है, बिल्कुल निगेटिव है, आपका उत्तर नहीं होगा। डी वाला ऑप्शन देखिए इस वृक्ष की छाल का उपयोग दवाइयों को बनाने में होता है और इसकी लकड़ी पर कीड़े का प्रभाव नहीं पड़ता है, तो ये भी विकल्प बिल्कुल सही है। और ई वाला ऑप्शन देखिए इस वृक्ष में बहुत कम पत्तियां होती हैं, ऐसा नहीं है पत्तियां होती हैं और पत्तियों को वहां के जानवर खाते हैं, तो ये भी निगेटिव था, उत्तर नहीं होगा। यानी कि क्या विकल्प बना, ए बी और डी केवल सही होगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर एक ए बी और डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था किसी छात्र द्वारा नीचे दिए गए कथन पर विचार करिए। यहाँ पर छात्र कह रहा है कि मैं जिस क्षेत्र से आया हूँ वहाँ बारिश बहुत कम होती है। अब देखिए आसाम में तो बारिश होती है, तो ये तो पहले ही कट हो गया, ठीक है।
और गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है। यहाँ पर देखिए लद्दाख में बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती है, जबकि ऑप्शंस क्या कह रहे हैं कि गर्मी पड़ती है, तो लद्दाख भी आपका कट हो गया। आगे पढ़िए, हमारे घर मिट्टी के बने होते हैं, घरों की दीवार बहुत मोटी होती है और इन्हें मिट्टी से ही पोत करके सुंदर किया जाता है। घरों की छत कटीली झाड़ियों से बनाई जाती है। यह छात्र निम्नलिखित में से किस राज्य से आया हो सकता है? देखिए मिट्टी के घर जो हैं वो उत्तर प्रदेश में नहीं बनाए जाते हैं, बल्कि राजस्थान में बनाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर तापमान बहुत ज़्यादा होता है, इसकी वजह से जो मिट्टी के घर होते हैं वो तापमान को रोकने का काम करते हैं। इस वजह से ऑप्शन नंबर तीन जो है राजस्थान, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, किसी सभा में अपना परिचय देते समय किसी छात्र के कथन पर विचार करिए। उसने कहा कि मैं जिस जगह से आया हूं वहां के अधिकतर लोग सरसों के तेल में बनी मछली खाना पसंद करते हैं, तो यह छात्र किस जगह से आया हो सकता है? तो देखिए कश्मीर के जो लोग हैं वो सरसों के तेल में बनी मछली खाना पसंद करते हैं। ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से सही कथन को चुनिए। यहाँ पर देखिए हाथियों के बारे में कहा गया है और हाथियों के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है आपसे पूछा जा रहा है। तो हाथियों के बारे में कुछ बेसिक जानकारी आप जान लीजिए जो कि सीटेट के परीक्षा में लगातार पूछे जाते हैं। तो हाथी जो होते हैं वो झुंड में रहते हैं और हाथियों के झुंड में केवल हथनियाँ और हाथी के बच्चे ही रहते हैं, उसमें नर हाथी नहीं रहते हैं, ठीक है। अगला जो यहाँ पर महत्वपूर्ण पॉइंट होता है कि झुंड की जो सबसे बुजुर्ग हथनी होती है, यानी जो मादा हाथी हाथी होती है वो झुंड की नेता होती है, ठीक है, जो सबसे बुजुर्ग हथनी है। एक झुंड में 10 से 12 हथनियाँ और बच्चे हो सकते हैं, मैक्सिमम 10 से 12 हाथी हथनी और बच्चे ही रहेंगे झुंड में। और हाथी 14 से 15 साल तक ही इस झुंड में रहते हैं, फिर उसके बाद से वो झुंड छोड़ करके अकेले रहने लगते हैं। तो अब इन सभी पॉइंट्स के आधार पर आपको चुनना है कि कौन सा कथन सही है। पहला देखिए दिया गया है, कोई वयस्क हाथी दिन में दो कुंटल यानी 200 केजी से अधिक हरे पत्ते और झाड़ियाँ खा सकते हैं, तो ये विकल्प गलत है। एक जो हाथी होता है वो 100 किलो पेड़ के पत्तियों को खा जाता है एक दिन में, तो ये 200 किलो से ज़्यादा कह रहा है, तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, अत्यधिक बारिश होने के कारण अधिकांश हाथी बहुत ज़्यादा आराम करना पसंद करते हैं, तो ये भी गलत है। कह रहा है कि भार बहुत ज़्यादा होता है इस वजह से वो आराम करते हैं, ये गलत था। चौथा विकल्प देखिए, अधिकांश हाथी औसतन दिन में 9 से 10 घंटे सोते हैं, तो ये भी विकल्प गलत है। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर टू देखिए, यहाँ तक कि तीन महीने के आयु के जो हाथी के बच्चे होते हैं उनका औसत भार जो होता है वो लगभग 200 किलोग्राम होता है, तो यही आपका कथन सही है, ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक समूह को चुनिए जिसका प्रयोग पुनः चक्रण के पश्चात किया जा सकता है, यानी कि किसको रिसाइकिल किया जा सकता है, वही ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। देखिए पॉलिथीन को नहीं किया जा सकता है, बहुत मुश्किल से किया जा सकता है, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद से देखिए ऑप्शन टू में देखिए यहाँ पर प्लास्टिक बोतल दिया गया है तो ये भी रिसाइकिल नहीं किया जा सकता। इसके बाद से देखिए ऑप्शन नंबर तीन में देखिए लोहे की कील, कांच की बोतल, स्टील मग और गत्ते का डिब्बा, ये सभी रिसाइकिल किए जा सकते हैं फिर से योग यूज करने के लिए, तो यही आपका सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद से ऑप्शन नंबर चार में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए प्लास्टिक का यूज किया गया तो ये भी रिसाइकिल नहीं किया जा सकता, तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ पर देखिए दो कॉलम दिए गए हैं और कहाँ के किस राज्य के लोग क्या खाना पसंद करते हैं उसके हिसाब से आपको उत्तर देना है। तो यहाँ पर देखिए पहला दिया गया छोले भटूरे, तो जो छोले भटूरे होते हैं पंजाबी लोग खाना पसंद करते हैं तो एक का ई हो जाएगा। पंजाबी लोग मसालेदार खाने को ज़्यादा पसंद करते हैं तो ऑप्शन ई यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा छोले भटूरे का। दूसरा देखिए नारियल डली कड़ी के साथ उबला हुआ टेपिकोआ, तो ये उबला हुआ टेपिकुआ जो है वो केरल के लोग खाना पसंद करते हैं, तो बी हो जाएगा दूसरे का। सरसों के तेल में बनी मछली की बात करें तो ये कश्मीर के लोग खाना पसंद करते हैं, तीसरे का डी हो जाएगा। और चौथे की बात करें नारियल के तेल में बनी मछली, तो ये गोवा के लोग खाना पसंद करते हैं। यानी कि विकल्प क्या बना देखिए, पहले का ई, दूसरे का दूसरे का देखिए बी बना है और तीसरे का देखिए डी बना है और चौथे का ए बना है, यानी ई बी डी ए आपका सही जवाब हो जाएगा। अब दिए गए विकल्प में देखिए ई बी डी ए किसमें दिया गया वही आपका उत्तर होगा। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर चार में ई बी डी ए विकल्प नंबर चार यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था अपनी कक्षा चार के पर्यावरण अध्ययन के विद्यार्थियों के रचनात्मक आकलन के लिए उपयुक्त कार्य का चुनाव कीजिए। तो रचनात्मक आकलन करना है यानी बच्चे खुद एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे होंगे किसी गतिविधि में, वहीं आपका उत्तर होगा। पहला विकल्प देखिए तैरने और डूबने के पाठ का प्रश्न उत्तर लिखना। यहाँ पर एक्टिवली पार्टिसिपेशन नहीं हो रहा है कि कोई क्रियाविधि नहीं की जा रही है, मतलब कि कोई गतिविधि नहीं की जा रही है, इस वजह से ये आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए तैरने और डूबने की परिभाषा की व्याख्या करना, परिभाषा लिखना, परिभाषा पढ़ना, ये सभी निगेटिव सेंस में होते हैं। एनसीएफ 2005 परिभाषा को बहुत ज़्यादा संकुचित मानता है, ठीक है, तो ये निगेटिव हो गया, आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए जो वस्तुएं डूबती हैं और तैरती हैं उनकी सूची याद करना, रटना याद करना, ये सभी हमेशा निगेटिव सेंस में होते हैं, कभी भी आपका उत्तर होगा ही नहीं। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन ऑप्शन नंबर टू देखिए डूबने और तैरने की प्रक्रिया का अवलोकन करने के लिए क्रियाकलाप करना। अब देखिए यहाँ पर क्रियाकलाप किया जा रहा है यानी गतिविधि की जा रही है, इसमें बच्चे एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे और कहीं ना कहीं रचनात्मक आकलन इससे किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कला एवं कौशल का समावेश करना चाहिए क्योंकि वह प्रोत्साहित करता है। पहला विकल्प देखिए सृजनात्मकता को। देखिए कला यानी कि ड्राइंग का प्रयोग जब किया जा रहा होगा ईवीएस की कक्षा में तो निश्चित तौर पर ड्राइंग बच्चे कैसे बनाते हैं, इमेजिनेशन करके। जब उनको बोला जाएगा कि आप सीनरी कोई बनाइए तो एक पहले वो सूरज बनाएंगे, फिर पहाड़ बनाते हैं, फिर उसके बाद से एक मकान बनाते हैं, फिर रास्ता बनाते हैं। तो ये क्या है, वो उनका मौलिक विचार है, सृजनात्मकता को ये बढ़ावा देगा, यानी ये पहला वाला सही होगा। दूसरा देखिए सहपाठी सीखने को, देखिए यहाँ पर आ, समावेश करने की बात की जा रही है, यानी कि जो ऐसे बच्चे जो कि सामान्य नहीं है उनको भी समावेशित किया जाएगा, तो कहीं ना कहीं ये समावेशन को भी बढ़ावा देगा। यानी कि सामान्य बच्चे, विशिष्ट बच्चे, शारीरिक रूप से अक्षम बच्चे, सब कोई एक ही कक्षा में सीख रहा है, तो ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है, तो ये भी सही होगा। और साथ ही साथ सहपाठी सीखने को भी बढ़ावा देगा। कैसे बढ़ावा देगा? देखिए यहाँ पर कौशल की बात की गई थी, तो प्रत्येक बच्चे में अलग-अलग कौशल होगा, तो जब सबके कौशल को इंक्लूड किया जाएगा तो कहीं ना कहीं एक कौशल किसी दूसरे बच्चे को भी प्रभावित कर रहा होगा सीखने के लिए, तो ये भी बिल्कुल सही है। और चूंकि अलग-अलग बच्चों में अलग-अलग कौशल है, इस वजह से यहाँ पर समावेशन के कॉन्सेप्ट को भी इंक्लूड किया जाएगा। लेकिन अगर बात करें ऑप्शन नंबर सी की, देखिए कहा जा रहा है कि कक्षा में अनुशासन, तो कला और कौशल को कक्षा में समावेश करने से अनुशासन का कोई खास प्रभाव नहीं पड़ेगा अनुशासन में, इस वजह से ये निगेटिव था। यानी आपका विकल्प क्या बना, ए, बी और डी सही उत्तर होगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर चार ए बी डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, कक्षा चार के विद्यार्थियों को थीम आश्रय के लिए कौन सी युक्ति पूछने को प्रोत्साहित करती है। पूछने की, पूछने का मतलब यहाँ पर इंटरेक्शन से संबंधित है, अंतःक्रिया का के संदर्भ में पूछा जा रहा है कि कौन सी युक्ति बच्चों को इंटरेक्शन अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करेगी। पहला विकल्प देखिए, विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के घरों के चित्र एकत्र करने के लिए कहना। तो बच्चे चित्र को केवल एकत्रित कर रहे हैं, किसी से इंटरेक्शन नहीं कर रहे हैं, तो ये आपका गलत हो गया, ठीक है। दूसरा देखिए, विभिन्न प्रकार के आश्रयों का चित्र साझा करना, तो यहाँ पर भी केवल चित्रों को शेयर किया जा रहा है, कोई इंटरेक्शन नहीं हो रहा है, तो आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, देश के विभिन्न आश्रयों पर एक पावर पॉइंट प्रस्तुति दिखाना। अब यहाँ पर टीचर जो है वो पीपीटी दिखा रहा है बच्चों को, तो इसमें एक तो बच्चे एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं और ना ही कोई इंटरेक्शन कर रहे हैं, तो ये भी आपका विकल्प निगेटिव था। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन, देखिए विभिन्न मकान निर्माण स्थलों पर जाने के उपरांत विद्यार्थियों को अपने अनुभव को सुनाने के लिए कहना। अब देखिए यहाँ पर बच्चा खुद शैक्षिक भ्रमण कर रहा है, वहां पर जा करके देख रहा है, तो एक तो उसका अधिगम जो होगा वो अर्थपूर्ण होगा, साथ ही साथ जब वो अपने अनुभव को सुना रहा होगा तो कहीं ना कहीं इंटरेक्शन कर रहा है, अंतःक्रिया कर रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर तीन पॉजिटिव था और यही आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्राथमिक कक्षाओं का पर्यावरण अध्ययन वह विषय क्षेत्र है जिसमें एकीकरण है। एकीकरण का कहने का मतलब कि ईवीएस के साथ कौन कौन से सब्जेक्ट को जोड़ करके पढ़ाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर हो जाएगा, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान पर्यावरण शिक्षा के संप्रत्ययों और मुद्दों को एकीकरण करके पढ़ाया जाता है। कैसे, अब इसको समझिए। देखिए ईवीएस क्या है, ईवीएस को परिवेश से जोड़ करके बताने की बात करता है एनसीएफ 2005, यानी कि बच्चे का जो परिवेश है उससे जोड़ करके ईवीएस को पढ़ाना है। अब बच्चे के परिवेश में आप देखेंगे कि उनके माता पिता या फिर आस पड़ोस के लोग जब शौच से आते हैं तो बच्चा ये देख रहा है कि शौच से आने के बाद से वो लोग साबुन से हाथ धोते हैं, तो साबुन से हाथ धोना और इसके बाद से अपने शरीर को साफ रखना, नाखून को छोटे छोटे काट करके बिल्कुल साफ सुथरा रखना, ये सभी क्या है? ये सभी विज्ञान का पार्ट है कि अगर आप अपने शरीर पर गंदगी रखेंगे या फिर नाखून में गंदगी रखेंगे तो भोजन के थ्रू वो आपके पेट में जाएगा और पचास बीमारियां आपको हो जाएंगी। ये विज्ञान का पार्ट था, लेकिन उसके परिवेश में चूंकि उसने देखा है तो इस वजह से एकीकृत करके इस ईवीएस के माध्यम से उसको पढ़ाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से प्राथमिक स्तर के पर्यावरण अध्ययन का क्या उद्देश्य है? चौथे विकल्प से शुरू करेंगे। देखिए, कहा जा रहा है कि विद्यार्थियों को उनके आस पड़ोस में उपलब्ध व्यावसायिक विकल्पों की ओर अभिमुख करना। व्यावसायिक विकल्प मतलब कि उनको रोजगार से जोड़ने की बात की जा रही है। बच्चा प्राथमिक स्तर का है, एक से पांचवी कक्षा का है, क्या पांचवी कक्षा में ही वो रोजगार से जुड़ने लगेगा? नहीं जुड़ेगा। ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा, तीसरा विकल्प देखिए, विद्यार्थियों को उच्च प्राथमिक विज्ञान संप्रत्ययों के लिए क्रमिक रूप से तैयार करना। अब यहाँ पर देखिए, बच्चा जब पांचवी कक्षा में चला गया तब उसमें विज्ञान एज ए विषय उसको पढ़ाया जाने लगा है। तो अब ये कहा जा रहा है कि ईवीएस इस वजह से उसको पढ़ाया जा रहा है ताकि उच्च प्राथमिक यानी कक्षा आठवीं में जब वो जाएगा, कक्षा छः से आठ में जब वो जाएगा तो विज्ञान के संप्रत्ययों के लिए क्रमिक रूप से तैयार करना। तो विज्ञान तो अब उसको अलग से एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ाया ही जा रहा है, तो ईवीएस के माध्यम से उसको विज्ञान के लिए तैयार नहीं किया जाएगा। ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा, क्योंकि पांचवी कक्षा तक विज्ञान आ जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू देखिए, स्थानीय उपलब्ध सामग्रियों से सरल प्रारूपों का विकास करना। तो केवल विकसित करना प्रारूपों का एक तरीके से मॉडल बनाने की बात की जा रही है, तो ये संकुचित था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, लैंगिक भेदभाव से संबंधित मुद्दों पर सीखने वालों को संवेदनशील बनाना। यानी इसका मतलब क्या हुआ, लैंगिक भेदभाव क्या है, जैसे कि समाज में ये रूढ़िवादिता फैली हुई है कि लड़कियां घर का काम करेंगी, लड़के बाहर का काम करेंगे। ये एक रूढ़िवादी विचार है। आज के डेट में लड़कियां लड़कों से कंधा मिलाकर के चल रही हैं और लड़कियां भी बाहर जॉब कर रही हैं और वो भी घर परिवार को आर्थिक रूप से मजबूती प्रदान कर रही हैं। तो ये यहाँ पर ये लैंगिक भेदभाव से संबंधित मुद्दों को सीखने वालों को संवेदनशील बनाना यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को भोजन के रूप में ग्रहण किए जाने वाले पौधे के विभिन्न भागों जैसे कि जड़, तना, पुष्प के नाम जानने के लिए अपने परिवार के सदस्यों से परामर्श लेने के लिए कहा। इस क्रियाकलाप की अभिकल्पना की गई है। इस प्रश्न का मतलब ये हुआ कि एक टीचर जो है वो बच्चों को बताती है कि पौधे के कुछ पौधों के जड़ को खाया जाता है, कुछ तनों को खाया जाता है और कुछ फूल को खाया जाता है, अलग अलग पौधे के। तो ये अपने घर में जाकर के पता लगाइए कि कौन-कौन से ऐसे पौधे हैं जिनके कौन-कौन से पार्ट खाए जाते हैं। तो इस प्रकार के प्रश्न पूछने का या फिर घर पर जाकर के पूछने का क्या उद्देश्य है आपसे पूछा जा रहा है। देखिए चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे, विद्यार्थियों को भोजन के विषय में खुले मन से खोज करने के लिए अनुमति देना। देखिए खुले मन से अनुमति नहीं दी गई है, बल्कि उनको माता-पिता से पूछ करके, अपने घर के सदस्यों से पूछ करके आने के लिए कहा गया है। तो ये खुले मन से खोज करने की अनुमति नहीं है। ऑप्शन नंबर एक, चार गलत हो जाएगा, क्योंकि परिवार के सदस्यों में इस प्रकार के प्रश्न पूछने के लिए भेजा गया था। तीसरा देखिए, पाठ को अधिक आनंददायी और रुचिपूर्ण बनाने के लिए।
देखिए, अलग तरीके हो सकते थे, हो सकता था कि बच्चे को खेत में ले जा करके या फिर बगीचे में ले जा करके इन प्रकार के पौधों को दिखाया जाए तो वो और ज़्यादा रुचिकर होता, बजाय इसके कि उसको परिवार में भेजा जाए। तो ये रुचि के लिए नहीं किया गया है, ऑप्शन तीन भी यहाँ पर गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए, भोजन से संबंधित संप्रत्ययों के सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए, तो ये यहाँ पर भोजन से संबंधित कॉन्सेप्ट सीखने के लिए उसको इंटरनली मोटिवेशन नहीं मिलेगा इससे। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि इसमें बच्चा कुछ भी अपनी आंखों से नहीं देख रहा है, बल्कि वो सिर्फ पूछेगा अपने परिवार में और उसका उत्तर लिख करके अगले दिन स्कूल में प्रेजेंट होगा। तो इसमें वो इंटरेस्ट इस वजह से नहीं लेगा क्योंकि प्रत्यक्ष रूप से वो कुछ भी नहीं देख रहा है, तो इंटरनली मोटिवेशन नहीं मिलेगा, इससे आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, अनुभवात्मक सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए। अब आपके माता पिता या फिर आपके परिवार के सदस्य जो हैं वो उनको अनुभव है कि किस पौधे का जड़ खाया जाता है, किस पौधे का तना खाया जाता है, किस पौधे का फूल खाया जाता है, तो उनके अनुभव को सीखने के लिए प्रोत्साहित किया गया है कि जाइए अपने घर में जो लोग आपके बड़े बुजुर्ग हैं उनसे अनुभव, उनका जो अनुभव है उनसे सीख करके आइए कि किस पौधे का कौन सा पार्ट खाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल पॉजिटिव है, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त होगी? तो देखिए, बच्चा देख नहीं सकता, दृष्टिबाधित है, तो जाहिर सी बात है उसके लिए स्पर्श वाली चीज़ें जैसे ब्रेल लिपि सबसे ज़्यादा उपयुक्त होगी उसको ईवीएस पढ़ने के संदर्भ में। तो पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। पहला विकल्प दिया गया कक्षा में मिश्रित सहपाठी समूह बनाना। मिश्रित मतलब कि जो दृष्टिबाधित है और जो दृष्टिबाधित नहीं है दोनों को मिक्स करके ग्रुप बनाने की बात की जा रही है। तो यहाँ पर आ, कुछ खास हेल्प इस वजह से नहीं मिलेगा क्योंकि बच्चा आ, जब तक छुएगा नहीं तब तक उस चीज़ को महसूस नहीं कर सकता। तो ग्रुप में केवल बांटने से इसमें लाभ नहीं मिलेगा क्योंकि बच्चा देख ही नहीं पा रहा है, मूर्त चीज़ों को भी नहीं देख पा रहा है, और बच्चे मूर्त चीज़ों को देख करके ही सीखते हैं प्राइमरी स्तर में। इस वजह से केवल ग्रुप बना देने से वो बच्चा नहीं सीखेगा, आपका विकल्प निगेटिव था। दूसरा देखिए, किसी कार्य को पूरा करने के लिए अधिक समय दें। देखिए, बच्चा देख नहीं पा रहा है, इसका मतलब ये कतई भी नहीं कि उसकी आ, मानसिक क्षमता कम है। हो सकता है कि अगर उसको सही इन्वायरमेंट दिया जाए, उसको वो सभी जो उसके लिए आवश्यक चीज़ें हैं जैसे ब्रेल लिपि और भी छू करके स्पर्श करके चीज़ों को मूर्त अवस्था में देखने की कला जो है वो उन सभी को अगर सही से हैंडल किया जाए तो निश्चित तौर पर वो और अच्छा अधिगम कर सकता है। तो ये कतई भी नहीं है कि उसमें मानसिक क्षमता की कमी है, तो कहीं से भी उसको अधिक समय देने से वो चीज़ों को सही से नहीं सीख पाएगा, बल्कि उतना ही समय दीजिए लेकिन जो उसके लिए आवश्यक चीज़ें हैं उसको प्रोवाइड कराइए। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। अगला विकल्प दिया गया था, किसी भी कार्य को भागों में बांटें और प्रत्येक भाग को अलग पढ़ाएं। यहाँ पर कोई कॉन्सेप्ट है तो उसको कहा जा रहा है कि टुकड़ों टुकड़ों में पढ़ाइए और प्रत्येक भाग को अलग पढ़ाइए। देखिए, बच्चा दृष्टिबाधित है, आप उसको कितना भी पार्टिस पार्ट कर लेंगे कॉन्सेप्ट को, लेकिन जब बच्चा प्रत्यक्ष रूप से कुछ देख ही नहीं रहा है तो वो समझेगा कैसे। देखिए, यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से देखने का मतलब यह है कि बच्चे मूर्त अवस्था में ही सीखते हैं। बच्चे खेल के माध्यम से सीखेंगे, चीज़ों का दृश्यीकरण करके सीखेंगे, स्पर्श स्पर्श करके सीखेंगे। तो जब बच्चा देख ही नहीं पा रहा है तो वो देखेगा कैसे, मतलब दृष्टिबाधित है तो देखेगा कैसे और मूर्त अवस्था उसके सामने प्रस्तुत कैसे किया जाएगा। तो इसके लिए आवश्यक यह है कि वो चीज़ों को छू करके महसूस करे। तो ये भी निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। लेकिन बात करेगा ऑप्शन नंबर चार की, तो देखिए स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का उप, अधिक उपयोग करें, ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है। क्यों? क्योंकि स्पर्शी शिक्षण मतलब कि छू करके बच्चे को अनुभव प्राप्त कराना, मूर्त अवस्थाओं को छू करके वो महसूस कर सकता है। साथ ही साथ ब्रेल लिपि का भी जब यूज किया जाएगा तो निश्चित तौर पर जो उसका अधिगम होगा वो अर्थपूर्ण होगा। तो ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना चाहिए। तो सबसे पहले आकलन क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। तो कोई कॉन्सेप्ट पढ़ाते समय बच्चे का इस बात के लिए जांच करना कि कहीं बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, ताकि उसका अधिगम जो है वो अर्थपूर्ण किया जा सके। अब कोई दिक्कत आ रही है या नहीं आ रही है, ये जांचने के लिए आकलन किया जाता है, ठीक है। तो अब आकलन कब किया जाएगा? जब बच्चे को कॉन्सेप्ट पढ़ाया जा रहा है उसी कॉन्सेप्ट के दौरान उनसे पूछा जाएगा कि कहीं आपको कंफ्यूजन तो नहीं है, ताकि आगे आने वाले कॉन्सेप्ट को वो अच्छे तरीके से समझ पाएँ। अब देखिए विकल्प पर चलते हैं। पहला विकल्प दिया गया है पाठ के अंत में। एक चैप्टर में हो सकता है कि 10-12 कॉन्सेप्ट हो और पहला कॉन्सेप्ट में अगर उसको कुछ कन्फ्यूजन हो गया तो जाहिर सी बात है अगला कॉन्सेप्ट अगर उससे इंटरकनेक्टेड है, अगला उससे इंटरकनेक्टेड है, तो पहला वाले में कन्फ्यूजन है तो आगे का कॉन्सेप्ट वो समझ ही नहीं पाएगा। तो जरूरी ये है कि जब उसको अधिगम कराया जा रहा है, यानी जब बच्चे को कक्षा में पढ़ाया जा रहा है तो पढ़ाई के दौरान ही उससे पूछा जाए कि कहीं आपको कोई दिक्कत तो नहीं है, यानी आकलन जो है वो पढ़ाई के दौरान होना चाहिए। तो पाठ के अंत में आपका निगेटिव था, उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, पाठ के आरंभ में अभी बच्चे को कुछ भी आ, सिखाया नहीं गया है, तो जब अधिगम नहीं हुआ है तो उसका आकलन किस बेस पर किया जाएगा, ये भी आपका निगेटिव था। तीसरा देखिए, जब विद्यार्थी आकलन के लिए प्रस्तुत हो, देखिए ये कहा जा रहा है कि बच्चे जब आकलन के लिए तैयार हो तब आपको आकलन करना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस हिसाब से तो बच्चे कभी तैयार ही नहीं होंगे, तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, देखिए ऑप्शन नंबर चार, शिक्षण अधिगम के दौरान, यानी कि जब कक्षा में टीचर बच्चों को पढ़ा रहा होगा, शिक्षण अधिगम कर रहा होगा, तभी उसको आकलन करना चाहिए कि प्रत्येक कॉन्सेप्ट के बीच में ही कहीं उसको डाउट तो नहीं है। तो ये आपका सबसे सटीक उत्तर है और यही आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, आपको अपने विद्यार्थियों के पर्यावरण अध्ययन परियोजना का आकलन करना है और उन्हें शीघ्र पुनर्निवेशन देना है, आप आकलन के किस साधन का चुनाव करेंगे। देखिए कहा जा रहा है कि ईवीएस कक्षा में बच्चे कितना सीखे हैं, एक तो पहले उनका मूल्यांकन होना है और उसके बाद से अगर वो नहीं सीख पाए हैं तो पुनर्निवेश यानी फिर से उनको पढ़ाना है। तो जाहिर सी बात है ये प्रोसेस बहुत क्विक होना चाहिए, बहुत तेज़ी से होना चाहिए। ऐसा नहीं कि दो तीन दिन आप केवल मूल्यांकन करने में ही लगा दिए, उसके बाद से जांचे कि इतने बच्चों को कॉन्सेप्ट में दिक्कत था, तो ये बहुत जल्दी करना है। तो देखिए अवलोकन नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि अवलोकन के माध्यम से प्रत्येक बच्चे को जब आप अवलोकित कर रहे होंगे, यानी कि वो कुछ ना कुछ गतिविधि करेगा तभी तो आप उसका अवलोकन करेंगे। तो गतिविधि कराने के लिए इतना समय नहीं है, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, क्रम निर्धारण मापनी। क्रम निर्धारण मापनी यानी कि कक्षा में अगर 50 बच्चे हैं तो सबका मूल्यांकन करिए और उसको क्रम से दीजिए कि तुम फर्स्ट हो, तुम सेकंड हो, तुम थर्ड हो, तुम फोर्थ हो, इस प्रकार से क्रम निर्धारित कीजिए। तो ये कभी भी मूल्यांकन का एक तरीके से उद्देश्य नहीं होता है। मूल्यांकन का उद्देश्य कभी भी क्रम निर्धारण नहीं होता है, तो ये आपका उत्तर नहीं होगा, क्योंकि प्रत्येक इंडिविजुअल बच्चे को कहाँ पर दिक्कत आ रही है ये हमें जानना है। तो ये क्रम निर्धारण से उसका कोई खास लेना देना नहीं है, क्योंकि क्रम केवल ये बताएगा कि कौन सा बच्चा टॉप पर है और कौन सा बच्चा उससे कम जानता है, कौन सा उससे कम जानता है, कौन सा सबसे कम जानता है। लेकिन एक्चुअल बच्चे को किस कॉन्सेप्ट में दिक्कत है ये क्रम निर्धारण मापनी नहीं बताएगी। चौथा विकल्प देखिए, सहपाठी आकलन। सहपाठी आकलन में भी आपको कम से कम आ, दूसरे बच्चे, प्रत्येक बच्चे के बारे में पूछना पड़ेगा दूसरे बच्चे से, तो ये भी टाइम कंज्यूमिंग है, आपका उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर जांच सूची की बात करें तो ये क्विक किया जा सकता है। कैसे? चेकलिस्ट के माध्यम से। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर इस प्रकार से चेकलिस्ट होगा, यहाँ पर प्रत्येक बच्चे का नाम, रोल नंबर लिखा होगा, ठीक है, और यहाँ पर कुछ प्रश्नों के आ, कुछ प्रश्न लिखे होंगे, मान लीजिए प्रश्न एक और प्रश्न दो, और यहाँ पर सभी बच्चों के आगे एक बॉक्स बना होगा आपको टिक लगाने के लिए। मान लीजिए पहला प्रश्न पूछा गया कि किस बच्चे को इस कॉन्सेप्ट में दिक्कत है। मान लीजिए यहाँ पर पांच बच्चे हैं और पांचों में से पहले बच्चे ने हाथ उठाया तो आप उसको टिक कर देंगे और उसके बाद से और सबने हाथ नहीं उठाया तो आप सब पर क्रॉस कर देंगे। उसके बाद से देखिए दूसरा जो प्रश्न था उसमें पूछा गया कि कितने बच्चों को दिक्कत आ रही है। मान लीजिए तीसरे बच्चे ने हाथ उठाया तो आप तीसरे वाले कॉलम को टिक कर देंगे और बाकी सबको क्रॉस कर देंगे। तो आप क्विक यहाँ पर पता लगा पा रहे हैं कि किस बच्चे को किस प्रश्न में दिक्कत है। तो पर्टिकुलर सबसे तेजी से एक्शन इसी ऑप्शन में हो रहा है, इस वजह से यहाँ पर पुनर्निवेशन जो है वो शीघ्र दिया जा सकता है, बच्चे को तुरंत कॉन्सेप्ट को फिर से बताया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल सटीक उत्तर होगा। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, पर्यावरण अध्ययन में सीखने का आकलन करने का क्या उद्देश्य है। सीखने का आकलन को ही अधिगम का आकलन कहते हैं। देखिए अधिगम का आकलन करना है यानी कि अधिगम हो चुका है और उसके बाद से जो अधिगम हुआ है उसका आकलन करना है। देखिए जब आप साल भर पढ़ाई कर लेते हैं एक सत्र में तो आपका अधिगम हो चुका है, अब आपको कुछ नया नहीं सीखना है, आपको जितना सीखना था साल भर में आपने सीख लिया। अब आपके सीखे गए का आकलन करना है, यानी कि अधिगम जो साल भर में आपने किया उसका आकलन करना है। तो जो वार्षिक परीक्षा होती है उसे ही सीखने का आकलन कहते हैं, ठीक है, या फिर अधिगम का आकलन जो वार्षिक परीक्षा हो रही है, जो सत्र के अंत में हो रही है, उसे सीखने का या फिर अधिगम का आकलन कहते हैं। तो वार्षिक परीक्षा आपकी क्यों ली जाती है? वार्षिक परीक्षा इसलिए ली जाती है कि साल भर में आपने क्या उपलब्धि हासिल की, आपको फाइनल रिजल्ट में आपको परसेंटेज दिया जाता है, तो वो सब आपकी उपलब्धि है, आपको मार्क्स अलॉट किए जा रहे हैं, वो उपलब्धि है। अब बच्चे को मान लीजिए कम मार्क्स आ रहे हैं तो अब उसको सिखाना नहीं है, क्योंकि साल भर में उसने सीखने का प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है। अब कितना सीखा है इसका आकलन होना है, तो ये उसकी उपलब्धि होगी, उसके मार्क्स, उसके परसेंटेज, उसका ग्रेड, उसके पोजीशन, ये सभी उसकी उपलब्धियां हैं। तो ऑप्शन नंबर एक देखिए, शिक्षक विद्यार्थियों को उपलब्धियों के विषय में जानकारी एकत्रित एकत्र करें। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं कक्षा एक से पाँच के लिए निम्न में से क्या स्तर होगा?
स्क्रीन पर आप नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अंतर्गत प्रीवियस एकेडमिक स्ट्रक्चर क्या था और अब का एकेडमिक स्ट्रक्चर क्या है उसके बारे में डिफ्रेंशिएट किया गया है। पहले देखिए, पूरे भारतवर्ष में टेन प्लस टू सिस्टम लागू किया गया था जिसे खत्म कर दिया गया है। अब क्या किया गया है, अब यहाँ पर चार स्टेजेज में बांटा गया है। पहला होगा फाउंडेशनल स्टेज, दूसरा प्रिपरेटरी स्टेज, तीसरा मिडिल स्टेज और चौथा सेकेंडरी स्टेज। देखिए, फाउंडेशनल स्टेज जो होगा उसमें बच्चे का प्री स्कूल जिसे आप लोग एक तरीके से प्लेवे बोलते हैं वो शामिल किया गया। यानी कि जब बच्चे की आयु तीन से छः साल के बीच में होगी तब वो प्लेवे में जाएगा, यानी कि उसमें आपका एक तरीके से नर्सरी हो गया, एलकेजी होगा और यूकेजी हो जाएगा, ठीक है, तीन से छः साल के बीच में। और जब वो बच्चा छः साल का होगा तब वो प्राइमरी में जाएगा, यानी कक्षा एक में जाएगा। और जब वो छः से सात साल का हुआ तो एक पास कर लिया और सात से आठ साल के बीच के दौरान वो कक्षा दो में जाएगा, यानी कि दो साल जो है प्राइमरी का जो कक्षा एक और दो है वो भी फाउंडेशनल स्टेज में ही रखा गया है। और देखिए कक्षा तीन, चार और पाँच ये प्रिपरेटरी स्टेज में रखा गया है। देखिए कक्षा तीन, चार, पाँच। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न में आपसे प्राइमरी स्टेज की बात की गई थी। प्राइमरी स्टेज में कक्षा एक से पाँच तक आता है, तो एक से दो, कक्षा एक और दो तो इसमें है फाउंडेशनल स्टेज में, और कक्षा तीन, चार, पाँच किसमें प्रिपरेटरी स्टेज में है। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन सी दिया गया है बुनियादी स्तर। बुनियादी स्तर को अंग्रेजी में फाउंडेशनल स्टेज बोलेंगे। तो यहाँ पर देखिए फाउंडेशन कब होगा, बुनियाद कब बनाई जाएगी, जब बच्चा तीन साल का था तो तीन से छः साल तक उसको किस में डाला गया था, प्री प्राइमरी में डाला गया था, यानी कि प्लेवे में डाला गया था। और सरकारी विद्यालयों में आंगनबाड़ी के माध्यम से तीन से छः साल के दौरान बच्चे को पढ़ाया जाएगा। और उसके बाद से जब बच्चा छः साल का हो रहा है तब पहली बार उसको प्राइमरी स्कूल में भेजा जा रहा है, यानी कि कक्षा एक में वो एडमिशन लेगा। तो देखिए कक्षा एक और दो जो था वो बुनियादी स्टेज में ही रखा गया है, यानी कि फाउंडेशनल स्टेज में। और कक्षा तीन, चार, पाँच किस में रखा गया था, प्रिपरेटरी स्टेज में रखा गया था, तो उसे हिंदी में आरंभिक स्तर कहा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए और सी यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए मध्य स्तर मिडिल स्टेज था, तो यहाँ पर प्राइमरी स्तर की बात नहीं की गई है, ठीक है। कक्षा एक से पाँच केवल प्रिपरेटरी स्टेज में है और फाउंडेशनल स्टेज में, तो ए और सी केवल सही जवाब होगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन में ए और सी की चर्चा की गई है, ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था प्राथमिक स्तर पर निम्न में से क्या प्रक्रिया कौशल नहीं है। प्रक्रिया कौशल यानी कि प्रोसीजर, प्रोसीजरल स्किल की बात की जा रही है, कौन सा नहीं है। प्रोसीजरल यानी कि प्रोसेस से है, जैसे कि कई चरणों में आप प्रश्न को सॉल्व करते हैं, कई स्टेप्स में प्रोसेस में प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। जैसे गणित का प्रश्न आप कई स्टेप्स में सॉल्व करते हैं, वहीं प्रक्रिया कहा जा रहा है कि प्रक्रिया, प्रक्रियात्मक कौशल कौन सा नहीं होगा। पहला देखिए मानचित्रण करना। मानचित्र में जैसा कि आप लोग जानते हैं कि स्केल मान करके हम लोग पैमाना मान करके मानचित्र बनाते हैं। जैसे भारत का अगर मानचित्र बनाना है, भारत का नक्शा बनाना है, तो आप पूरे भारत के भौगोलिक स्थिति को एक four A four size paper में नहीं दिखा सकते, तो जाहिर सी बात है आपको पैमाना मानना होगा। तो ये स्टेप्स इसमें इंक्लूड होगा, चूंकि इंक्लूड होगा इसलिए ये प्रक्रिया कौशल है, और चूंकि है इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा क्योंकि नेगेटिव सेंस में उत्तर पूछा गया था।
दूसरा देखिए, क्रियाशील परिवर्तनों को परिभाषित करना। देखिए यहाँ पर केवल परिभाषा देख करके आप इसको निगेटिव नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि क्रियाशील परिवर्तन, जो चीज़ें परिवर्तित हो रही हैं उनको आपको डिफाइन करना है। यहाँ पर डिफिनीशन से मतलब नहीं है, डिफाइन करने के सेंस में आया है, यानी कि जो चीज़ें परिवर्तित हो रही हैं। अब मान लीजिए कोई चीज़ परिवर्तन हो रहा है तो वो स्टेप्स में परिवर्तन हुआ होगा, तो आप स्टेप्स में उसको डिफाइन कर रहे होंगे, तो यहाँ पर भी प्रक्रिया आएगा। इस वजह से ये भी आपका पॉजिटिव था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, तथ्यों का अनुस्मरण करना। अनुस्मरण को अंग्रेजी में रिकॉल करना कहते हैं, यानी कि जो चीज़ आप सीख चुके हैं फिर से उसको रिकॉल करने की बात की गई थी। तो इसमें भी स्टेप्स होते हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी प्रश्न को आपको सॉल्व करना है तो आप फॉर्मूला अगर रटे भी हुए हैं, उस फॉर्मूले को याद करते हैं, तो पहले आप प्रोसेस देखते हैं कि कौन सा फॉर्मूला हमें अप्लाई करना है। जैसे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, आप अगर उसको अटेम्प्ट करने जा रहे हैं उस फॉर्मूले को, तो आप पहले ये देखेंगे कि क्या ये फॉर्मूला यहाँ पर वैलिडेशन होगा, क्या ये यहाँ पर सटीक बैठेगा, या फिर कोई दूसरा फॉर्मूला लगाना है। तो यहाँ पर भी तो प्रोसेस आ ही रहा है, इस वजह से ये भी आपका उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें परि-, परिकल्पनाओं की जाँच करना, परिकल्पना को अंग्रेजी में हाइपोथेसिस कहते हैं, तो इसकी सिर्फ जाँच करनी है, इसमें कोई भी स्टेप्स नहीं आएंगे, कोई भी प्रक्रिया कौशल नहीं आएगा। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, थीम परिवार और मित्र में निम्न में से कौन सा उप थीम है। देखिए ईवीएस में कुल छह थीम बताए गए हैं और पहला जो थीम है परिवार और मित्र, उसके चार उप थीम बताए गए हैं। तो उसी चार उप थीम में से कौन सा एक है आपसे पूछा जा रहा है। तो कार्य और खेल परिवार और मित्र का उप थीम है, तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से कौन सा एक अपसारी प्रश्न है जो पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका अपने छात्राओं के सृजनात्मक क्षमता को प्रोत्साहित करने के लिए पूछेगी। तो वो वाला प्रश्न अपसारी चिंतन होगा जिसमें एक से ज़्यादा उत्तर हो सकते हैं, यानी कि बच्चों को क्रिटिकल थिंकिंग का मौका मिले। चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। देखिए दिया गया है पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है, तो जाहिर सी बात है क्लोरोफिल की वजह से होता है, तो इसका तो एक ही उत्तर है, तो इस वजह से ये आपका उत्तर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बच्चों को क्रिटिकल थिंकिंग करने की इसमें जरूरत ही नहीं पड़ी, बच्चा रटा रटाया है कि क्लोरोफिल की वजह से पत्तियों का रंग हरा होता है, तो ऑप्शन नंबर चार गलत हो गया क्योंकि क्रिटिकल थिंकिंग इसमें नहीं आएगा। तीसरा देखिए, लवण के विलयन से आप लवण कैसे पृथक करेंगे, तो ये भी बिल्कुल यूनिक प्रोसेस है, इसके माध्यम से आप बता देंगे, यानी कि बच्चे को अलग से कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं पड़े, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। पहला देखिए, मृदा में प्याज के बीजों को बोने से लेकर के फसल काटने के चरण कौन-कौन से हैं, तो सबका स्टेप्स बटा हुआ है कि मतलब यही एक फिक्स्ड प्रोसेस होता है, फिक्स्ड स्टेप्स होते हैं जिसके माध्यम से प्याज के फसल को बोया जाता है, फिर उसके काटने के बीच में कौन-कौन से प्रोसेस अपनाए जाते हैं। तो इसमें भी बच्चे को कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि सब कुछ फिक्स है, तो ये भी आपका उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर ऑप्शन नंबर टू की बात करें, देखिए दिल्ली जैसे शहरों में वायु प्रदूषण को कम करने के लिए आप क्या कदम उठाएंगे, तो प्रत्येक बच्चे का उत्तर अलग आएगा। क्यों? क्योंकि प्रत्येक बच्चा अपनी सृजनात्मकता के हिसाब से उत्तर दे रहा होगा, मौलिक विचारों के हिसाब से उत्तर दे रहा होगा, तो इसमें बच्चे को क्रिटिकल थिंकिंग के लिए ज़्यादा अवसर मिलेंगे और इसी वजह से ये बच्चों में सृजनात्मकता को प्रोत्साहित करने के लिए सबसे उपयुक्त प्रश्न है। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब होगा। दोस्तों हम लोग पेपर के बिल्कुल अंतिम पड़ाव में आ चुके हैं। अभी तक का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। इस पेपर का अंतिम प्रश्न पूछा गया था, विद्यार्थियों द्वारा पर्यावरण अध्ययन के सीखने का गत्यात्मक, समग्र और अनुभवात्मक प्रकृति का उत्तम आकलन किया जा सकता है? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, विश्वसनीय आकलन युक्तियों द्वारा। यहाँ पर देखिए, विश्वसनीय आकलन युक्ति कहने का मतलब कि वो प्रोसेस जो कि बिल्कुल सटीक उत्तर दे, एक्यूरेट आंसर दे आकलन के संदर्भ में, वही आपका आ, सही उत्तर है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए कि कई बार अगर बच्चों का मूल्यांकन किया जा रहा है और अगर विश्वसनीय आकलन नहीं है तो बार बार जाहिर सी बात है सबका मूल्यांकन जो किया जाएगा उसका उत्तर अलग अलग आएगा। हो सकता है जैसे मान लीजिए कि एक बच्चे का निबंधात्मक प्रश्न लिखने के लिए बोला गया, तो अगर एक टीचर से आप उसको चेक कराएंगे तो अलग नंबर देगा, दूसरे टीचर से चेक कराएंगे तो अलग नंबर देगा। क्यों? क्योंकि वहां पर ऑथेंटिक नहीं है कि कितना मानक होना चाहिए निबंधात्मक प्रश्न में। मानक कहने का मतलब कि कॉन्टेक्स्ट किस सेंस में होना चाहिए। कि कोई टीचर को वही कॉन्टेक्स्ट ठीक लग सकता है और दूसरे टीचर को वही कॉन्टेक्स्ट ठीक नहीं लग सकता है। लेकिन अगर बात करें ऑब्जेक्टिव प्रश्न की, तो ऑब्जेक्टिव प्रश्न में क्या है कि आप किसी भी टीचर से चेक करा लीजिए, अगर उसका विकल्प बच्चे ने सही लगाया है तो उसको एक नंबर मिलेगा ही मिलेगा। तो ये विश्वसनीय आकलन हो गया। क्यों? क्योंकि किसी भी टीचर से आप चेक कराएंगे, कितनी बार भी चेक कराएंगे तो उसका जो आकलन किया गया है वो बिल्कुल उतना ही आकलन आएगा, यानी उतना ही नंबर मिलेगा जितनी बार भी आप उसका आकलन कर रहे होंगे। तो विश्वसनीय आकलन युक्तियों द्वारा ही आकलन किया जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों ये पेपर पूरा सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। साथ ही सीटेट दिसंबर 2021 के सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करना चाहते हैं और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।